Hi friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए मुंह में पानी लाने वाली इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी लाई हूँ। इसे आप चाट, पानी पूरी, दही वड़ा, पकोड़े किसी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात है इसे आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। इसे बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाते हैं इमली की खट्टी मीठी चटनी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने 100 ग्राम इमली को पानी में एक घंटे के लिए भिगोकर रख दिया है। ये किसी भी किराने के स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगी। अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आप इसे गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगोकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं इमली बहुत ही अच्छी तरीके से फूल गई है। अब हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। ये देखिए, सबसे पहले हम इमली को मिक्सर में पीस लेते हैं। हम इसका पानी फेंकेंगे नहीं, हम यही पानी डालकर इसका एक पतला सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इमली को अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसी तरीके से बाकी की बची हुई इमली को भी हम पीस कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे भी पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको चटनी और पतली बनानी है तो आप इसमें और पानी भी मिला सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक स्टील का बर्तन लेंगे और इस तरीके की एक छन्नी लेंगे। अब हम इस मिक्सचर को छन्नी में डालेंगे और इसे हम छान लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से चम्मच के मदद से रगड़ते हुए हम इसे छान लेंगे। इसे छानना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो इमली में जो रेशे होते हैं वो हमारी चटनी में आ जाएंगे तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा। ऐसे छानने से हमें इसका स्मूथ पल्प मिल जाएगा। ये देखिए, इसमें जो इमली में रेशे होते हैं, इस तरीके से करने से इसके जो रेशे हैं निकल आएंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमने इमली का स्मूथ पल्प निकाल कर तैयार कर लिया है। अगर आपको चटनी गाढ़ी या पतली करनी है तो आप इसी स्टेज में इसमें पानी मिला सकते हैं। तो चलिए अब हम चटनी तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, चटनी बनाने के लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है। उसमें मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सौंफ। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग। गैस को हम स्लो कर देते हैं। उसके बाद हम इसे चम्मच से एक बार चला लेंगे।
अब हम इसमें हमने जो इमली का पल्प निकाल कर तैयार कर लिया है उसको इसमें मिला देंगे। ये देखिए, एक बार इसे चलाकर मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें 100 ग्राम गुड़ डालेंगे। हमने 100 ग्राम इमली ली है, इसलिए हम इसमें 100 ग्राम गुड़ डालेंगे। गुड़ को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम हमें मीडियम कर देनी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे हमारे चटनी में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। अगर आप चाहे तो यहाँ पर एक पिंच फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वाह, ये देखिए कितना अच्छा हमारा चटनी का कलर आया है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच शक्कर। शक्कर डालने से हमारी जो इमली की खट्टी मीठी चटनी है उस वो अच्छे से बैलेंस हो जाएगी, क्योंकि गुड़ में भी थोड़ी सी खटास होती है। अब हम इस चटनी को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से उबलने देते हैं। ये देखिए, हमारी चटनी बहुत ही अच्छी तरीके से उबल रही है। दो से तीन मिनट बाद हम गैस को बंद कर देते हैं। अब मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, इस कंसिस्टेंसी में मैंने गैस को बंद कर दिया है। आपको लग रहा होगा कि ये अभी पतली है, पर ये ठंडी होने के बाद गाढ़ी हो जाएगी। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, पंद्रह से बीस मिनट बाद ठंडे होने के बाद ये देखिए हमारी जो चटनी है वो गाढ़ी हो चुकी है। मैंने ये पानी पूरी के लिए बनाकर तैयार की है, इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा पतला ही रखा है। अगर आप चाहे तो इसे गाढ़ा या पतला अपने पसंद के अनुसार बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे आप ठंडा करके फ्रिज में रख दीजिए और इसे आप एक से डेढ़ महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप दही वड़ा, चाट, पकोड़े किसी के साथ भी इसका मज़ा उठा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.